तो मूवी की शुरुआत में हमें एक प्ले स्कूल दिखाया जाता है, जहां पर कई फैमिली अपने छोटे बच्चों को यहां छोड़ जाती थीं ताकि उनका यहां ख्याल रखा जाए और वो अपने काम पर जा सकें। वहीं पर हम Naina नाम की लड़की को देखते हैं जो कि उसी प्ले स्कूल को चलाती थी और वहां की टीचर होती है। यहाँ हमें पता चलता है कि Naina कुछ हफ्तों से बीमार थी, तो काफी दिनों बाद ही वो अपने काम पर वापस आई थी। उन बच्चों में से एक बच्ची का जन्मदिन होता है, तो Naina उसकी मम्मी से कहती है कि अगर आप अपने ड्राइवर से कहकर केक भिजवा देंगी तो बच्चे निहारिका का बर्थडे सेलिब्रेट कर पाएंगे। निहारिका की मम्मी ऐसा करने के लिए मान जाती हैं और फिर सभी पेरेंट्स अपने बच्चों को छोड़कर वहां से चले जाते हैं। बच्चों का ख्याल रखने के लिए Naina ने एक केयर टेकर रखी हुई थी जिसका नाम सावित्री होता है। तो वो Naina से कहती है कि उसे आधार कार्ड से जुड़ा कोई काम कराना है, तो वो जा रही है। अब Naina अपने मंगेतर रोहित के पास जाती है जो कि पेशे से एक वकील था और अपने काम के लिए निकल रहा होता है। जो प्ले स्कूल था वो रोहित के घर में ही बना हुआ था, तो एक तरह से Naina रोहित के घर में आकर प्ले स्कूल चलाती थी। Naina का अगले दिन बर्थडे था, तो रोहित उसे बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए कहता है क्योंकि Naina कभी भी अपना बर्थडे नहीं मनाती थी, लेकिन रोहित के जिद करने पर वो इस बार अपना जन्मदिन मनाने को तैयार हो जाती है। अब सावित्री और रोहित के चले जाने के बाद Naina बच्चों के पास जाती है और उन्हें एक जगह बैठाकर उनका टाइम पास कराने के लिए टीवी में कार्टून लगा देती है। फिर इसके बाद हमें Naina का एक अलग ही रूप देखने को मिलता है। Naina अपने रूम में जाती है और वहाँ से एक बैग निकाल कर उसमें से एक गन निकालती है और फिर उसके बाद पुलिस को फोन करके बताती है कि मेरा नाम Naina जायसवाल है और मैंने सोलह बच्चों को बंदी बना लिया है और मेरी कुछ डिमांड्स हैं। Naina घर के सारे खिड़की दरवाजे बंद कर देती है जिससे कि कोई भी अंदर ना आने पाए, क्योंकि उसने सच में बच्चों को हॉस्टेज बना लिया था। तभी हम देखते हैं कि घर पर एक आदमी आता है जो कि छोटी बच्ची निहारिका के घर का ड्राइवर होता है और वो केक लेके आया हुआ था, क्योंकि Naina ने ही निहारिका की मम्मी को केक भिजवाने को कहा था। Naina उसे घर के अंदर आने देती है और तभी ड्राइवर Naina की बंदूक देख लेता है तो वो काफी घबरा जाता है। Naina तुरंत ही उसके ऊपर गन तान देती है और बंदूक के दम पर उसे भी बंदी बना लेती है। तभी हम देखते हैं कि सावित्री घर वापस आ जाती है क्योंकि वो अपना फोन भूल गई थी और Naina पीछे का गेट बंद करना भूल गई थी, तो वो वहीं से अंदर आ गई थी। सावित्री को किसी के चीखने की आवाज सुनाई देती है तो वो उसी ओर जाने लग जाती है। Naina उसके ऊपर भी बंदूक तान देती है और उसे भी ड्राइवर के साथ बंदी बना लेती है। अब वहाँ पर एक पुलिस वाला आ जाता है क्योंकि Naina ने ही पुलिस को कॉल किया था। पुलिस वाले को सब वहाँ नॉर्मल ही लगता है तो वो अपनी सीनियर ऑफिसर कैथरीन को जाकर बताता है। Naina पुलिस को वापस जाते हुए देखती है तो वो गेट से बाहर आकर हवाई फायरिंग कर देती है, जिससे कि पुलिस वाले समझ जाते हैं कि यहाँ जरूर कुछ तो गड़बड़ है और Naina ऐसा ही कुछ करना चाहती थी। पुलिस ऑफिसर कैथरीन Naina को कॉल लगाती है और पूछती है कि अंदर के हालात क्या हैं। Naina कहती है कि उसे जावेद खान नाम के आदमी से बात करनी है और तुम्हारे पास सिर्फ एक घंटा है। कैथरीन हालात को समझते हुए उस जगह को खाली करवा देती है और वहाँ पर तब पूरी पुलिस फोर्स तैनात हो जाती है, क्योंकि बच्चों को बंदी बनाना किसी आतंकी गतिविधि जैसा ही था।
अब नैना एक वीडियो बनाती है जिसमें कि वो बोलती है कि मेरी पुलिस से कुछ डिमांड्स हैं और अगर वो डिमांड्स पूरी नहीं हुई तो बच्चों को खतरा हो सकता है, और वो उस वीडियो को बच्चों के पेरेंट्स ग्रुप में भेज देती है। अब यही वीडियो रोहित भी देख लेता है और तब उसे समझ ही नहीं आता कि आखिर नैना ऐसा कर क्यों रही है, तो वो तुरंत ही घर की ओर भागता है। अब हम देखते हैं कि नैना के डिमांड पर जावेद खान कैथरीन के पास आ जाता है, जो कि खुद भी एक पुलिस ऑफिसर होता है। कैथरीन और जावेद दोनों को समझ नहीं आ रहा होता कि आखिर नैना जावेद से बात क्यों करना चाहती है। पड़ोसियों से दोनों को रोहित के बारे में पता चलता है तो वो उससे कांटेक्ट करते हैं और जल्द से जल्द वहां पर आने को कहते हैं, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि शायद रोहित भी नैना के साथ शामिल है। नैना ने जो वीडियो बना के भेजी थी उससे बच्चों के पेरेंट्स में पूरी तरह से डर बैठ गया था, तो सभी लोग वहीं पर आ जाते हैं और अपने बच्चों को बचाने की गुहार लगाने लग जाते हैं। अब जावेद नैना को फोन लगाता है और उससे पूछता है कि उसे उससे ही बात क्यों करनी है और वो क्या चाहती है। नैना जावेद की बातों को ज्यादा भाव नहीं देती और कहती है कि मुझे पांच करोड़ रुपए चाहिए, तभी मैं एक बच्चे को छोड़ूंगी। जावेद पांच करोड़ देने की डिमांड को मान जाता है, लेकिन रिक्वेस्ट करता है कि वो सभी बच्चों को छोड़ दे, लेकिन नैना उसकी कोई भी बात नहीं सुनती और फोन काट देती है। कैथरीन जावेद पर गुस्साने लग जाती है क्योंकि उसने बिना कुछ सोचे समझे पांच करोड़ देने के लिए हाँ कर दिया था। जावेद को उस वक्त बच्चों की ज्यादा चिंता थी, इसीलिए उसने ऐसा किया था और इन दोनों का काम करने का तरीका काफी अलग था, इसीलिए दोनों की आपस में नहीं बनती थी। नैना अब एक और वीडियो सोशल मीडिया पर डाल देती है जिसमें कि उसने बोला होता है कि मैंने पुलिस से पांच करोड़ की डिमांड करी है और अगर उन्होंने एक घंटे में पैसे नहीं दिए तो हर घंटे एक बच्चा मारा जाएगा। नैना की खबर अब हर न्यूज चैनल, हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर चल रही थी और सभी ने नैना की हरकतों को एक तरह का पागलपन ही करार कर दिया था। नैना बीच बीच में थोड़े थोड़े वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर डालती जा रही होती है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसके बारे में पता चले और डर का माहौल भी बना रहे। नैना चाहती क्या थी और उसका प्लान क्या था ये कोई भी समझ नहीं पा रहा था। अब वहां पर जावेद और कैथरीन के सीनियर ऑफिसर आ जाते हैं और सिचुएशन को जल्द से जल्द कंट्रोल में लाने को कह देते हैं। कैथरीन अपने स्पेशल ऑफिसर्स को घर के अंदर एंट्री लेके सिचुएशन हैंडल करने के ऑर्डर्स दे देती है। अब हमारे देश की मीडिया को तो आप जानते ही हैं कि टीआरपी पाने के लिए वो हर जगह घुसने को तैयार रहती है, फिर चाहे वो गलत ही क्यों ना हो। एक न्यूज चैनल छुपकर लाइव टेलीकास्ट करने लग जाता है और पुलिस ऑफिसर्स को घर के अंदर जाते हुए दिखाने लग जाता है। नैना टीवी पे सब कुछ देख लेती है तो वो सतर्क हो जाती है और फिर वो पुलिस वालों के ऊपर ही गोलियां चला देती है जिससे कि कोई भी अंदर आने ना पाए। फिर इसके बाद नैना सामने वाले दरवाजे से हाथ निकालकर हवाई फायरिंग कर देती है जिससे कि वहां का माहौल फिर से डर और खौफ से भर जाता है और तब पुलिस वालों को वापस जाना ही पड़ता है। नैना ने ऐसा इसलिए किया था ताकि लोगों को पता चले कि वक्त आने पर वो कुछ भी कर सकती है, इसीलिए कोई चालाकी ना करे तो बेहतर है। अब नैना आकाश नाम के बच्चे को लेकर जाती है और उससे कहती है कि अब हम दोनों वो गेम खेलेंगे जो हमेशा खेला करते थे। नैना बच्चे के ऊपर गन तान देती है और सोशल मीडिया पर लाइव जाते हुए उसे शूट कर देती है।
ये नज़ारा देखकर हर कोई एकदम अंदर से हिल जाता है और सहम जाता है, क्योंकि किसी ने भी नहीं सोचा था कि ऐसा कुछ सच में हो जाएगा। कैथरीन के एक्शंस की वजह से अब एक बच्चे की जान जा चुकी थी, तो सीनियर ऑफिसर उसे वहां से जाने के लिए कह देते हैं और Naina से जुड़ी जानकारी इकट्ठा करने का काम सौंप देते हैं। इस हादसे के बाद अब और कोई हादसा ना हो, इसके लिए Naina को पांच करोड़ रुपए दे दिए जाते हैं। Naina अब एक और डिमांड रखती है और जावेद से कहती है कि मुझे राकेश माथुर और चरण कुमार नाम के दोनों आदमी चाहिए जो कि गोरेगांव के बीडब्ल्यूसी स्कूल में काम करते थे। जावेद उससे पूछता है कि आखिर ये सब करने का तुम्हारा मकसद क्या है और अब और कितनी डिमांड्स माननी होंगी। Naina कहती है कि अभी तो और भी कई बच्चे बाकी हैं और अब मुझे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर से बात करनी है। Naina फिर से एक और वीडियो सोशल मीडिया पर डाल देती है, ये कहते हुए कि अगर हमारी प्रधानमंत्री जी ने मुझसे बात नहीं की तो फिर से एक बच्चा मारा जाएगा और उसकी जिम्मेदार खुद पीएम होंगी। अब इसके बाद हम इंडियन प्राइम मिनिस्टर माया राजगुरु को देखते हैं, जिन्हें सारे पत्रकार घेर लेते हैं, ये पूछते हुए कि क्या वो Naina से बात करेंगी या नहीं। पीएम माया इस बात से परेशान हो जाती हैं कि आखिर वो लड़की उनसे बात क्यों करना चाहती है, तो वो इस चीज के बारे में चर्चा करने के लिए मीटिंग करने को कहती हैं। उधर हम देखते हैं कि Naina अब एक बच्ची को छोड़ देती है क्योंकि उसकी एक डिमांड पूरी हो गई थी। हम देखते हैं कि मीटिंग में सभी लोग पीएम से यही कह रहे होते हैं कि आपको उस लड़की से बात करने की जरूरत नहीं है और जैसा हमारा प्रोटोकॉल है वैसे ही चलना चाहिए, वरना ऐसे तो हर कोई ऐसे ही करके डिमांड्स पूरी करवाने लग जाएगा। पीएम उनकी बातों को सुनती तो हैं, लेकिन उनके दिमाग में यही चल रहा था कि बाकी चौदह बच्चों की जान अब भी खतरे में है, तो अगर कुछ भी नहीं किया तो उनकी जान जा सकती है। अब हम देखते हैं कि रोहित वहां पर आ जाता है और तब जावेद उससे पूछताछ करने लग जाता है, लेकिन रोहित को इस सिचुएशन के बारे में कुछ भी पता नहीं होता। लेकिन जावेद को ये पता चलता है कि Naina की माँ है और उसी के साथ वो रहती है, लेकिन अभी वो कहाँ है ये किसी को भी नहीं पता था। प्राइम मिनिस्टर Naina से बात करने के लिए तैयार हो जाती हैं, क्योंकि Naina ने ये डिमांड रखी थी कि अगर उसकी पीएम से बात हो गई तो वो दो बच्चों को छोड़ देगी। पीएम सोचती हैं कि अगर मेरे बात करने से दो बच्चों की जान बचती है तो यही करना सही रहेगा और फिर तब Naina की अगली डिमांड का भी पता चल ही जाएगा। पूरी सिक्योरिटी के साथ प्राइम मिनिस्टर Naina को फोन लगा देती हैं और पूछती हैं कि वो उससे बात क्यों करना चाहती है। Naina कहती है कि अब मैं दो बच्चों को छोड़ दूंगी और अगर आप चाहती हैं कि मैं बाकी बच्चों को भी छोड़ दूं तो आपको मेरे सामने आना होगा और मुझसे बात करनी होगी, तो जो भी करना है जल्दी करिए। जावेद Naina को कॉल करके उस पर बहुत गुस्सा करता है क्योंकि उसने जो डिमांड करी थी उसे पूरा कर पाना मुश्किल ही था, क्योंकि देश के प्रधानमंत्री को सामने आकर बात करने के लिए कहना कोई छोटी बात तो नहीं थी। लेकिन Naina ने जो अपने दिमाग में सोच रखा था उसके चलते वो जावेद की एक नहीं सुनती और फोन काट देती है। हम देखते हैं कि कैथरीन उस जगह पर पहुंच जाती है जहां Naina और उसकी मां साथ में रहते थे, पर वहां उसे कोई भी नहीं मिलता। लेकिन दो अहम बातें पता चलती हैं। कैथरीन को पता चलता है कि Naina ने अपनी मां को एक मेडिकेशन सेंटर भेज दिया है और Naina एंटी डिप्रेसेंट पिल्स खाती है।
यानी कि Naina डिप्रेशन और एंजाइटी से जूझ रही थी। कैथरीन ये सारी जानकारी जावेद को देती है तो जावेद सीधा रोहित के पास पहुंच जाता है, क्योंकि वो जानता था कि इस बारे में तो रोहित कुछ ना कुछ जानता ही होगा। रोहित बताता है कि Naina अपने पापा की डेथ को बर्दाश्त नहीं कर पाई थी, इसीलिए वो डिप्रेशन में चली गई थी और तभी से उसने अपनी थेरेपी शुरू की और दवाइयां खाना भी शुरू करी थी। हम देखते हैं कि पीएम का सेक्रेटरी जावेद को ये ऑर्डर देता है कि पीएम Naina से नहीं मिलेंगी, इसलिए अब तुम्हें जैसे भी इस सिचुएशन को हैंडल करना है वैसे करो। जावेद Naina को बता देता है कि पीएम उससे नहीं मिल सकती, तो Naina सावित्री, ड्राइवर और एक छोटे बच्चे की फोटो लेकर ऑडियंस पोल डाल देती है और कहती है कि प्रधानमंत्री ने मिलने के लिए मना कर दिया है, तो अब आप बताइए कि इन तीनों में से कौन जिएगा और कौन मरेगा। प्राइम मिनिस्टर जब ये वीडियो देखती हैं तो अपने सेक्रेटरी पर बहुत गुस्सा करती हैं, क्योंकि उनसे पूछे बिना ही उन्होंने बोल दिया था कि प्राइम मिनिस्टर नहीं मिल सकती। पीएम उन सभी को अच्छे से हड़काती हैं और फैसला लेती हैं कि वो Naina से मिलने के लिए जाएंगी, क्योंकि उन बारह बच्चों की जान ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम देखते हैं कि Naina सावित्री और ड्राइवर के पास बैठी होती है, तभी सावित्री बाथरूम जाने के लिए कहने लगती है। Naina जैसे ही उसे खोलती है तो सावित्री उसके ऊपर हमला कर देती है और फिर ड्राइवर को भी खोल देती है। अब वो दोनों ही लोग Naina पर काबू पाने के लिए उसे पकड़ने लग जाते हैं, लेकिन उस हाथापाई में सावित्री बेहोश हो जाती है। ड्राइवर Naina से गन छीनने लग जाता है और इसी छीना झपटी में गोली चल जाती है। बच्चे कोई भी आवाज नहीं सुन पाते, क्योंकि थोड़ी ही देर पहले Naina ने बच्चों को हेडफोन पहनाकर गाने लगाकर सुला दिया था। हम देखते हैं कि ड्राइवर जिंदा होता है, क्योंकि गोली ड्राइवर के पैर पर जा लगी थी। Naina दोबारा से उन दोनों को बांध देती है और फिर वीडियो बनाते हुए उसकी चोट दिखाती है और कहती है कि अगर पीएम यहाँ पर नहीं आई तो तीनों को ही मार डालूंगी। अब हम देखते हैं कि पुलिस ने Naina की माँ को ढूंढ निकाला था, तो जावेद उनसे पूछता है कि आपकी बेटी ये सब क्यों कर रही है, आप सब कुछ साफ साफ बता दीजिए वरना मैं आपको Naina की लाश पर रोने का भी मौका नहीं दूंगा। Naina की माँ कहती है कि मैं नहीं रोऊंगी Naina की लाश पर, क्योंकि मेरे आंसू अब सूख चुके हैं, क्योंकि इस दिन के लिए कहीं ना कहीं आप भी जिम्मेदार हैं। अब यहाँ से कहानी फ्लैशबैक में जाती है, जहाँ हम देखते हैं कि Naina बस से अपने स्कूल से घर की ओर जा रही थी और वो बस में एक अकेली ही बची थी। तभी वहीं उसे बस का कंडक्टर बुरी निगाहों से घूर रहा होता है। कंडक्टर अकेली लड़की को देख उसे सुरक्षित घर पहुंचाने के बजाय उसके साथ घटिया घिनौना काम करने का सोच लेता है और फिर वो बस ड्राइवर के साथ मिलकर अपनी घिनौनी मानसिकता के चलते Naina के साथ गलत काम कर डालते हैं। इसके बाद हमें Naina की माँ को दिखाया जाता है, जो कि अपनी बेटी के साथ गलत करने वालों को सजा दिलाने के लिए पुलिस स्टेशन के चक्कर काट रही होती हैं। उस वक्त जावेद पुलिस स्टेशन का इंचार्ज था, तो वो माँ की एक भी बात नहीं सुन रहा होता। माँ उसके सामने हाथ जोड़कर विनती कर रही होती हैं कि मेरी बेटी के साथ गलत करने वालों को पकड़ लीजिए, लेकिन उनकी सुनने वाला कोई भी नहीं था।
इसके बाद कहानी यहाँ से वर्तमान में आती है, जहाँ हम देखते हैं कि जावेद पूरी तरह से शॉक्ड में था, क्योंकि अगर उसने उस वक्त नैना की माँ की बात सुन ली होती तो शायद आज ये सब कुछ होता ही नहीं। नैना ने जो राकेश माथुर और चरण कुमार नाम के दो आदमियों को लाने को कहा था, वो वही आदमी थे जिन्होंने नैना के साथ घटिया घिनौना काम किया था। और नैना ये सब कुछ इसलिए कर रही थी क्योंकि वो अपने साथ हुए गलत का इंसाफ पाना चाहती थी। जावेद को बहुत ही ज्यादा पछतावा होता है क्योंकि उस वक्त वो मेडल और बड़ी उपाधि पाने के लिए बड़े केसेस को सॉल्व कर रहा था, लेकिन बड़ा बनने के चक्कर में वो ये भूल गया था कि वो एक पुलिस ऑफिसर है जिसका काम है सभी को सुरक्षित रखना और मुजरिम को सजा दिलाना। इसलिए आज जो कुछ भी हो रहा था वो सबके लिए खुद को ही जिम्मेदार मान रहा होता है। अब हम देखते हैं कि नैना से मिलने के लिए वहाँ पर देश की प्रधानमंत्री माया राजगुरु आ जाती हैं, जो कि किसी ने कभी भी नहीं सोचा था कि ऐसा कभी देखने को मिलेगा। नैना से मिलने के पहले जावेद प्राइम मिनिस्टर को उसकी सारी बातें बता देता है जो कि जाननी बहुत जरूरी थी। पीएम नैना से फोन पर बात करती हैं और कहती हैं कि तुम्हारे ऊपर किसी को भी भरोसा नहीं है क्योंकि तुमने तो एक बच्चे की भी जान ले ली है, तो मैं अंदर कैसे आ जाऊं। तभी नैना के घर का दरवाजा खुलता है और हम देखते हैं कि वहां से वो छोटा बच्चा आकाश और सावित्री बाहर निकलती है। ये वही बच्चा था जिसको सबने लाइव मरते हुए देखा था, लेकिन असलियत में नैना ने उसे मारा नहीं था। नैना और वो बच्चा अक्सर एक गेम खेलते रहते थे जिसमें कि नैना उसे शूट करने की एक्टिंग करती थी और बच्चा मरने की एक्टिंग करता था। तो उस टाइम नैना ने वही करवाया था और बेचारे भोले बच्चे को कुछ पता ही नहीं था, तो वो एक्टिंग कर भी देता है। अब ये देखने के बाद नैना पर भरोसा करके प्राइम मिनिस्टर नैना से मिलने के लिए जाती हैं और उनके साथ जावेद भी जाता है। नैना ने प्रधानमंत्री के लिए पूरा सेटअप तैयार कर रखा था क्योंकि वो उनसे बात करते वक्त सोशल मीडिया पर लाइव भी जाने वाली थी ताकि पूरा देश जान सके कि आखिर वो चाहती क्या है। नैना प्राइम मिनिस्टर को एक डाटा दिखाती है जिसमें कि रेप रिहेबिलिटेशन विक्टिम्स के एनजीओ के नाम लिखे हुए थे। नैना बताती है कि जो मैंने पांच करोड़ लिए हैं वो इन्हीं एनजीओ में जाने वाले हैं और ये काम आपको करना है। प्राइम मिनिस्टर इंटर दबा के ये काम कर देती हैं और पूछती हैं कि तुम आखिर चाहती क्या हो। नैना कहती है कि मैं चाहती हूँ कि रेप करने वाले रेपिस्ट को कैपिटल पनिशमेंट मिले और मुझे पता है कि ये काम आसान नहीं है, लेकिन आप इस लॉ को पास करवा सकती हैं। नैना पॉक्सो एक्ट के बारे में बताती है कि कदम तो सही दिशा में था, लेकिन फिर इस एक्ट में एज लिमिट क्यों लगा दी गई, क्योंकि आठ महीने से लेकर अस्सी साल की बूढ़ी औरत तक के रेप हो रहे हैं और अगर आंकड़ों को देखा जाए तो हर सोलह मिनट में कोई एक महिला रेप का शिकार होती है और ऐसे तो कई केसेस हैं जो आंकड़ों में है ही नहीं। इन बलात्कारियों का खून दिमाग में नहीं बल्कि कहीं और ही दौड़ता है, तो इन सबके दिमाग में डर बैठाना बहुत जरूरी है। इसीलिए मैं आपसे चाहती हूँ कि मुझे और मेरी जैसी कई महिलाओं को कुछ तो मिले जिस पर वो भरोसा कर सकें। प्राइम मिनिस्टर कहती हैं कि मैं जानती हूँ कि तुम्हारे साथ अन्याय हुआ है, लेकिन तुम जो बच्चों के साथ कर रही हो वो भी तो अन्याय ही है। नैना कहती है कि इस देश में लोग जानबूझकर बहरे बने घूमते हैं, तो जब तक उनके कान के पास आकर ना चिल्लाओ तब तक अपनी गर्दन घुमाकर नहीं देखते। आप नहीं जानती कि जो मेरे साथ हुआ वो कैसा फील होता है।
आप नहीं जानती कि उस हादसे के बाद मेरे माँ बाप ने क्या क्या सहा। मेरे पिता के ऊपर इतना गहरा असर हुआ कि वो उस वक्त ही गुजर गए। मैं आज भी जब रोहित को गले लगाती हूँ तो मुझे समय लगता है खुद को ये भरोसा दिलाने में कि मैं उसके साथ सेफ हूँ। मुझे नहीं पता कि जब उसे पता चलेगा कि मेरे साथ रेप हुआ था तो वो मुझे छोड़ देगा या साथ रहेगा। कुछ लोग होते हैं जो संभल जाते हैं और बाकी फांसी पर लटक जाते हैं। प्राइम मिनिस्टर कहती हैं कि मैं तुम्हें समझ रही हूँ, लेकिन इसमें इन बच्चों की क्या गलती थी। नैना कहती है कि अगर मैंने इन बच्चों का सहारा नहीं लिया होता तो आज आप यहाँ ना बैठी होती, ना ही जावेद यहाँ पर होता और यहाँ पर वो भी मौजूद नहीं होता जिसने मेरा रेप किया था। यहाँ हमें पता चलता है कि ड्राइवर ही वो बस ड्राइवर है जिसने नैना के साथ बलात्कार किया था और वही चरण कुमार था। राकेश माथुर जो कि बस कंडक्टर था, उसने बलात्कार के वक्त नैना के हाथ पकड़े हुए थे, लेकिन अब पुलिस ने उसे धर दबोचा था। नैना बताती है कि तीन हफ्ते पहले ये दरिंदा छोटी बच्ची निहारिका का हाथ पकड़ के मेरे प्ले स्कूल के अंदर आता है और कहता है कि मैं निहारिका का नया ड्राइवर हूँ। मैं उसे देखकर एकदम शॉक्ड हो गई थी और ये दिमाग में आने लगा था कि जैसे उसने मेरे साथ किया वैसे ही वो कभी निहारिका के साथ भी कर सकता है। ये चरण कुमार अपना नाम बदलकर खुलेआम अपनी जिंदगी जी रहा था, जो कि मैं ऐसा होते देख नहीं सकती थी। इसीलिए मैंने उसी दिन फैसला कर लिया कि मैं इसे जीने नहीं दूंगी। नैना चरण के ऊपर गन तान देती है और कहती है कि अब सबको सच बता दे कि तूने मेरे साथ क्या किया था। चरण भोला बनने की कोशिश कर रहा होता है कि तभी वो जावेद की गन छीन कर नैना को मारने की कोशिश करता है, लेकिन गन की सेफ्टी ऑन थी तो गोली नहीं चल पाती। तभी नैना लगातार गोली चलाते हुए चरण जैसे दरिंदे को मौत के घाट उतार देती है और नरक में पहुंचा देती है। अब वहां पर स्पेशल फोर्सेस आ जाती हैं और तब नैना को अरेस्ट कर लिया जाता है। नैना जो करना चाहती थी, जो उसके दिमाग में था, जो वो बदलाव लाना चाहती थी, वो सब सही था, लेकिन उस चीज को करने का तरीका कानून के दायरे में गलत ही था, तो उसे अरेस्ट होना ही पड़ता है। लेकिन जितने भी लोग उसे देख रहे थे वो सभी जानते थे कि नैना ने जो किया वो बहुत ही सही किया। जावेद हमेशा अपनी गन की सेफ्टी ऑफ करके रखता था, लेकिन उस टाइम उसने ऑन कर रखी थी क्योंकि वो जान गया था कि चरण उससे गन छीनेगा। जावेद जानता था कि चरण पकड़ा भी गया तो बस उसे जेल ही होगी, तो उसने शायद जानबूझ के ऐसा किया था ताकि उसका तुरंत वहीं पर खात्मा हो जाए। अब हमें पार्लियामेंट का सीन दिखाया जाता है जहां प्राइम मिनिस्टर माया राजगुरु सभी से कह रही होती हैं कि आज मैं पीएम के नाते नहीं बल्कि एक महिला नागरिक के नाते बोल रही हूं। नैना ने जो भी किया वो सही था या गलत, इसकी चर्चा हर जगह हो रही है और उसकी सजा वो काट भी रही है, लेकिन जो मुद्दा उसने उठाया है वो गलत नहीं है। इसलिए मैं बस यही चाहती हूँ कि नैना जायसवाल की मांग अनसुनी ना जाए। अब सीन यहाँ से छह महीने आगे शिफ्ट होता है जहाँ हम नैना को जेल में ही बाकी महिला कैदियों को पढ़ाते हुए देखते हैं। तभी उसी वक्त नैना न्यूज़पेपर में पढ़ती है कि राकेश माथुर को आजीवन कारावास की सजा मिल गई है, जिसे पढ़कर नैना बहुत खुश होती है और उसकी आंखों में खुशी के आंसू होते हैं क्योंकि जो उसने किया था शायद उसका असर होना शुरू हो गया था। और इसी के साथ मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।
तो दोस्तों, आपने जो मूवी में देखा वो हम सभी जानते हैं कि असलियत में ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता। अगर कोई इंसान ऐसा करने की कोशिश भी करे तो वो तुरंत ही एक आतंकी घोषित कर दिया जाएगा और उसे मार दिया जाएगा। और इस देश की मीडिया ऐसी है कि पता नहीं क्या क्या बातें बना के उसे हमारे सामने पेश करते हुए सच्चाई से हमें कोसों दूर कर देगी। ये काम नामुमकिन सा इसलिए भी लगता है क्योंकि रियलिटी में देश का प्रधानमंत्री किसी ऐसे इंसान से बिल्कुल भी मिलने नहीं जाएगा जिसने किसी को हॉस्टेज बना रखा हो। तो एक तरह से मूवी में दिखाई गई कहानी पूरी तरह से फिक्शन ही लगती है, लेकिन अगर हम गहराई से देखें तो जिस हिसाब से देश में बलात्कार और इस तरह के क्राइम बढ़ रहे हैं, उसे देखते हुए कहीं ऐसा ना हो कि कोई आम इंसान इन सबसे परेशान होकर ये कदम उठाने को तैयार हो जाए। हालांकि हम नहीं चाहेंगे कि ऐसा कुछ भी हो, क्योंकि उससे कई लोगों को परेशानी हो सकती है, जैसे कि बच्चों के पेरेंट्स को हुई, और कानूनी तौर पर गलत भी होगा। लेकिन हम मन में यही सोचते हैं कि कुछ तो ऐसा हो जिससे कि समाज में बदलाव आए और बलात्कार करने वालों पर लगाम लगे। कुछ ऐसा कि ऐसा घटिया काम करने से पहले लोगों की रूह कांप जाए और ऐसा करने का उनके ख्याल में भी ना आए। अगर सख्त कानून बना भी दिए जाएं तो कई महिलाएं उनका गलत फायदा उठाने लग जाती हैं, जिससे कि काफी पुरुषों को दिक्कत का सामना करना पड़ता है और यहाँ तक कि उनकी जिंदगी भी बर्बाद हो जाती है। तो एक तरह से इस मामले में नारी ही नारी की दुश्मन बन जाती है। अगर हम आंकड़े उठाकर देखें तो फेक रेप केसेस भी बहुत होते हैं। शायद इसीलिए बलात्कारियों के लिए कड़े कायदे कानून बनाना मुश्किल सा हो जाता है। फिलहाल अभी हाल ही में मैंने पढ़ा कि महाराष्ट्र में 26 जनवरी के दिन निर्भया स्क्वाड नाम से एक डिपार्टमेंट का उद्घाटन किया गया है, जो कि स्पेशली महिलाओं की सेफ्टी के ऊपर काम करता है। अगर कोई भी महिला कहीं भी अनसेफ फील करती है तो वो 103 डायल करके निर्भया स्क्वाड से कांटेक्ट कर सकती है और तब वो तुरंत ही आपकी सहायता के लिए आ जाएंगी। अब देखना ये रहेगा कि जैसे महाराष्ट्र में निर्भया स्क्वाड बना है, वैसे और भी जगह महिलाओं की सुरक्षा के लिए क्या कदम उठाए जाते हैं। वैसे उत्तर प्रदेश में एंटी रोमियो स्क्वाड शुरू किया गया था तो उसमें उन लोगों को ही परेशान किया जाने लगा था जो अपनी मर्जी से एक दूसरे के साथ होते थे, यहाँ तक कि भाई बहनों को भी नहीं बख्शा जा रहा था। तो इस तरह से वो स्क्वाड पूरी तरह से फेल हो गया। तो ऐसे डिपार्टमेंट बनाने का यही मकसद होना चाहिए कि जो परेशानी में है उसकी सहायता करें, ना कि खुद जाकर सबको परेशान करें। अब मैं एक बात उन लोगों को बोलना चाहता हूँ जो ये कहते हैं कि लड़कियां उल्टे सीधे कपड़े पहनेंगी तो रेप तो होंगे ही। मुझे जरा ये बताइएगा कि आठ महीने की लड़की ने कौन से गलत कपड़े पहने हुए थे जो उसका रेप हुआ, या अस्सी साल की बूढ़ी दादी ने क्या गलत कपड़े पहने थे जो उनका रेप हुआ। आप ऐसी बातें बोलकर बस बलात्कारियों की सोच को बढ़ावा देते हो, क्योंकि वो तो जानते ही हैं कि वो कुछ भी करें बदनाम तो लड़कियां ही होंगी। क्योंकि हमारा समाज तो यही सोचता और समझता है कि अगर लड़की के साथ रेप हुआ है तो वो अब बुरी हो गई है, यहाँ तक कि कोई शादी तक करने को तैयार नहीं होता। और जिसने रेप किया होता है वो अगर पैसे वाला है तो आसानी से छूट जाता है, और अगर कोई ऐसे ही है तो बस जेल में रहकर अपनी जिंदगी गुजार देता है। लेकिन असली जिंदगी बर्बाद तो उसकी हो जाती है जिसके साथ गलत हुआ है।
मेरे पास बोलने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और जो कुछ भी मैं बोलना चाहता हूँ वो सब आपको पता है, लेकिन मेरे बोलने या आपके सुनने से रेप होना बंद नहीं हो जाएंगे, क्योंकि जब से आप इस वीडियो को देखना शुरू किए होंगे तब से ना जाने पता नहीं कितनी लड़कियां किसी दरिंदे का शिकार बन चुकी होंगी। अब हम एक्टिंग की बात करें तो YamiGautam ने Naina का रोल बहुत ही बढ़िया तरीके से निभाया है और उनकी एक्टिंग की काफी तारीफ हो रही है। वहीं nehadhupia ने भी पुलिस का रोल काफी अच्छे से निभाया है। इससे पहले Neha Dhupia पुलिस के कैरेक्टर में सनक मूवी में दिखाई दी थी और तब मैंने कहा था कि उनका रोल कुछ खास नहीं था, लेकिन इस फिल्म में वो एकदम पावरफुल पुलिस ऑफिसर के रूप में देखने को मिलती हैं। मैं आपको बता दूं कि Neha Dhupia ने इसमें प्रेग्नेंट होने की एक्टिंग नहीं करी है, बल्कि वो सच में प्रेग्नेंट हैं। जी हाँ, जब वो प्रेग्नेंट थी तभी उन्होंने इस फिल्म में काम किया था, तो आप समझ ही सकते हैं कि उन्होंने इस रोल के लिए काफी मेहनत करी है, क्योंकि प्रेगनेंसी की हालत में एक पुलिस ऑफिसर का रोल निभाना काफी मेहनत का काम है। वहीं जावेद खान यानी Atul Kulkarni को तो आप सभी जानते ही होंगे कि वो एक्टिंग के मामले में कितने ज्यादा सही हैं और उन्होंने अपने पुलिस के कैरेक्टर को काफी अच्छे से निभाया है। और प्राइम मिनिस्टर माया राजगुरु यानी डिम्पल कपाड़िया ने भी अपने रोल को सही ही निभाया है। वहीं बाकी सह कलाकारों ने भी अपने रोल को निभाते हुए सही परफॉर्मेंस दी है। अगर आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो इसे डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं, लेकिन मुझे पता है कि जिन्हें ये मूवी वाकई में देखनी चाहिए वो तो देखने वाले नहीं। जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ वही आज भी कहूंगा कि जितने भी लोग हैं वो सब अपनी सुरक्षा करना खुद ही सीखें, क्योंकि हर वक्त हर कोई आपके साथ नहीं रह सकता, तो किसी भी दरिंदे से लड़ने के लिए आप खुद तैयार रहें। तो ये था एक्सप्लेनेशन A Thursday Movie का। आपको मूवी और मेरा एक्सप्लेन करना कैसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताइए।